नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम सीखेंगे कि हम किस प्रकार से Ammeter का wiring करते हैं। दोस्तों, ये जो हमारे पास Ammeter है, इसको हम wiring दो तरीके से करेंगे। पहला तो डायरेक्टली पावर सप्लाई के द्वारा कनेक्शन करके इस Ammeter का कनेक्शन करेंगे। दूसरा, हम इसको सीटी के द्वारा भी कनेक्शन करना सीखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आपको कंप्लीट नॉलेज मिलेगा Ammeter के wiring के बारे में। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि आप लोगों का प्यार और सपोर्ट की वजह से आज हमारा जो चैनल है वो एक लाख सब्सक्राइबर का जो टारगेट था वो कंप्लीट कर दिया। तो दोस्तों, आप लोगों का प्यार और सपोर्ट ऐसे ही मुझ पे बनाए रखिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यहाँ पे जो Ammeter है वो क्या होता है और क्यों यूज किया जाता है, एक बार समझ लीजिए। दोस्तों देखिए, आपके घरों में जो load इस्तेमाल किया जाता है, load का मतलब है कि जो आप घर में फ्रिज, कूलर, पंखा जो भी इस्तेमाल करते हैं उसका जो load है, यानी कि वो कितना current ले रहा है, उसको मेजर करने के लिए ये जो Ammeter है उसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों, ये जो Ammeter है वो केवल आपको current दिखाएगा, यानी कि हमारा जो मोटर है, फ्रिज है, कूलर है, पंखा है, जो भी इक्विपमेंट है वो कितना ampere current ले रहा है उसको मेजर करने के लिए आपको Ammeter का उपयोग करना पड़ता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो Ammeter है इसके पीछे में आपको दो टर्मिनल मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो, एक टर्मिनल आपका प्लस होगा और दूसरा माइनस। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, यदि हमें Ammeter का कनेक्शन करना है डायरेक्टली तो यहाँ पे हमें चाहिए एक load. Load के लिए यहाँ पे हमने एक हीटर ले लिया। ठीक है, अब ये जो हमारा हीटर है वो सिंगल फेज का है, यानी कि इसको चालू करने के लिए हमें फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारा फेज सप्लाई होता है उसको ले जाके हमारा जो Ammeter है उसके पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देंगे, यानी कि इस प्रकार से कनेक्शन कर देंगे। अब हम क्या करेंगे कि ये जो नेगेटिव टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो हीटर है उसको फेज सप्लाई दे देंगे। ठीक है, यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, यदि आप Ammeter इस्तेमाल नहीं करते तो जो फेज सप्लाई था उसको हम डायरेक्टली लाके इस हीटर के साथ कनेक्शन कर देते, लेकिन यहाँ पे हमें इसका मेजरमेंट करना है, यानी कि ये जो हमारा हीटर है वो कितना ampere current ले रहा है उसको मेजर करना है। इसीलिए हम क्या करते हैं, जो हमारा Ammeter है उसको फेज सप्लाई के सीरीज में कनेक्ट करते हैं। दोस्तों याद रखिएगा, आपको Ammeter को फेज सप्लाई के सीरीज में कनेक्ट करना है। ठीक है, अब यहाँ पे जो हमारा हीटर है इसको न्यूट्रल पावर सप्लाई भी चाहिए, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक बार को लूप करके इस हीटर को न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। अब यदि यहाँ पे हम पावर सप्लाई को ऑन करते हैं तो ये जो हमारा हीटर है वो ऑन हो जाएगा, और जैसे ही हीटर ऑन होती है तो ये कुछ ना कुछ current लेगा। अब जैसे ये current लेना स्टार्ट करेगा तो ये जो हमारा Ammeter है वो current को शो करेगा। दोस्तों यहाँ पे जो आप कनेक्शन देख रहे हो, इस टाइप का कनेक्शन हम केवल कम current रेटिंग वाले इक्विपमेंट के लिए ही करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये जो हमारा हीटर है, इस हीटर का current रेटिंग केवल दो ampere चार ampere होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसका कनेक्शन डायरेक्टली कर सकते हैं। लेकिन यदि यही हीटर 10 ampere, 15 ampere, 20 ampere current लेता तो यहाँ पे जो Ammeter था उसको हम डायरेक्टली कनेक्शन नहीं कर सकते थे, ठीक है। अब यदि आपका जो load है यानी कि आपका जो इक्विपमेंट है वो ज़्यादा current लेता है तो वहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा और किस प्रकार से Ammeter का कनेक्शन करेंगे उसको समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे हमारे पास एक मोटर है, ये जो मोटर है वो सिंगल फेस का है, ठीक है। अब ये जो हमारा मोटर है वो कितना ampere current लेगा उसको भी हमें मेजर करना है, तो यहाँ पे हम एक Ammeter का उपयोग करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो हमारा मोटर है उसको डायरेक्टली हम कनेक्शन नहीं कर सकते, इसीलिए यहाँ पे हम एक सीटी का उपयोग करेंगे। सीटी के द्वारा हम इस मोटर का current रेटिंग को मेजर करेंगे। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं कि जो हमारा फेज सप्लाई है उसको इस सीटी के अंदर से लेके जाते हैं, ठीक है दोस्तों। याद रखिएगा आपका जो फेज सप्लाई है उसको सीटी के अंदर से लेके जाना है और मोटर को पावर सप्लाई देना है। दोस्तों यहाँ पे एक चीज और देखिएगा, ये जो हमारा सीटी है इसमें P1 यहाँ पे लिखा हुआ है। दोस्तों जो आपका P1 होता है वो प्राइमरी साइड होता है, यानी कि जो आपका केबल होगा वो इसी P1 साइड से अंदर जाना चाहिए। दोस्तों यदि आप इस केबल को पीछे साइड से अंदर डाल के बाहर निकालते हो तो आपका जो पोलैरिटी है यानी कि सीटी का जो पोलैरिटी है वो रिवर्स हो जाएगा, यानी कि जो पॉजिटिव पावर सप्लाई था उसको नेगेटिव में कनेक्ट करना पड़ेगा और नेगेटिव को पॉजिटिव में कनेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए हमेशा P1 के साइड से आपको केबल को एंट्री कराना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा P1 है और ये हमारा केबल है, तो इसको हमने P1 के साइड से इंटर कराया और दूसरे साइड से बाहर निकाल दिए, ठीक है। अब दोस्तों देखिए ये जो हमारा मोटर है इस मोटर को हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई भी देना पड़ता है। तो न्यूट्रल पावर सप्लाई देने के लिए यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा मोटर है उसको न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा मोटर था उसको पावर सप्लाई मिल गया है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज आप देख सकते हो कि जो हमारा फेज सप्लाई था उसको ही हमने केवल सीटी के अंदर से लेके गए हैं, न्यूट्रल सप्लाई को सीटी के अंदर से नहीं ले गए। दोस्तों यदि आप न्यूट्रल सप्लाई को भी इसके अंदर से लेके जाओगे तो आपका जो सीटी है वो काम नहीं करेगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको केवल फेज सप्लाई में ही सीटी को कनेक्ट करना होता है, ठीक है। अब दोस्तों देखिए ये जो हमारा सीटी है इस सीटी में आपको दो वायर दिख रहा होगा, एक रेड और एक ब्लैक। अब ये जो हमारा रेड केबल है इसमें आप देख रहे होंगे टैग लिखा हुआ है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है S1 और यहाँ पे S2, ठीक है। तो ये जो हमारा S1 है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाते हैं और जो हमारा Ammeter है उसके पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देते हैं। अब S2 टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो कुछ इस प्रकार से हम Ammeter का कनेक्शन करेंगे सीटी के साथ में। दोस्तों यहाँ पे हमारा जो सिंगल फेज का कनेक्शन था सीटी के साथ में वो कंप्लीट हो गया। अब यदि आपके पास थ्री फेज मोटर है, अब यदि आप इस मोटर का current को मेजर करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप तीन सीटी का उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम तीन सीटी का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम हर एक फेज का current को मेजर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि जो हमारा फेज सप्लाई है उसमें हम सीटी को कनेक्ट कर देंगे कुछ इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ पे हमने सीटी को कनेक्ट कर दिया हर एक फेस में, जैसे कि आप देख सकते हो ये हमारा आर फेस है, ये हमारा वाई फेस और ये हमारा बी फेस, तीनों में सीटी कनेक्ट हो गया, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा आर फेस का केबल था वो इस सीटी के अंदर से गया है, वाई फेस का भी इसी सीटी के अंदर से गया है और बी फेस का भी इस सीटी के अंदर से गया है, ठीक है।
अब यहाँ पे हमारे पास दो दो टर्मिनल बच गए हर एक फेज के लिए। अब यहाँ पे हमारा जो सीटी है, इस सीटी का कनेक्शन करना है। तो सीटी का कनेक्शन करने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा सीटी है इसका जो ब्लैक वायर है यानी कि एस टू टर्मिनल है, वहां से एक वायर को कनेक्ट करके Ammeter के नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे और पॉजिटिव को Ammeter के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देंगे, ठीक है। इसी प्रकार से बाकी दो सीटी का भी कनेक्शन कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमने वाई फेस का कनेक्शन कर दिया और बी फेस का भी कनेक्शन कर दिए हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे टोटल हमारा जो सीटी का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया। दोस्तों यहाँ पे आप एक चीज देखेंगे कि यहाँ पर हमने हर एक फेस के लिए अलग अलग Ammeter का उपयोग किए हैं। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि केवल एक Ammeter के द्वारा तीनों फेस का current को मेजर कर सकें तो उसके लिए आपको यहाँ पे एक Selector switch का उपयोग करना पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये जो आप देख रहे हो ये हमारा Selector switch होता है, ठीक है। अब ये जो हमारा Selector switch होता है इसके पीछे में आपको छह टर्मिनल मिल जाएंगे। अब ये जो हमारे छह टर्मिनल है इस पे कुछ नाम लिखा होता है, जैसे कि आप देख सकते हो C R Y B A one A two, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे सी का मतलब होता है कॉमन, यानी कि आपका जो सीटी है इन सीटी का जो एस टू टर्मिनल होता है यानी कि ये वाली टर्मिनल, इसमें से वायर जो जाएगी वो इस टर्मिनल पे कनेक्ट होगी, ठीक है। चलिए मैं आपको बता देता हूं कि किस प्रकार से कनेक्शन करोगे। तो देखिएगा आपको यहाँ पे क्या करना होता है कि आपको जो तीनों सीटी है इन तीनों सीटी का जो एस टू टर्मिनल होता है यानी कि ये वाली, ये वाली और ये वाली, इन तीनों को आपस में शॉर्ट कर देना होता है। तो किस प्रकार से शॉर्ट करेंगे देख लीजिए। हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो हमारा एस टू टर्मिनल है आर फेस वाली, इसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके सी वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। इसके बाद में ये जो हमारा वाई फेस का सीटी है इसका जो एस टू टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको भी ले जाके सी वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में ये जो हमारा बी फेस वाली सीटी है इसका जो एस टू टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको भी ले जाके सी वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। दोस्तों यदि आप यहाँ पे ये नहीं चाहते कि आप सी वाले टर्मिनल पे तीन तीन वायर को कनेक्ट करें तो आप चाहें तो यहाँ पे वायर को लूप करके और कनेक्शन कर सकते हैं, यानी कि इसका जो एस टू टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके इसके साथ कनेक्ट कर दीजिए और यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके यहाँ पे कनेक्ट कर दीजिए। उसके बाद में यहाँ से एक वायर को ले जाइए और सी वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिए। अब दोस्तों देखिए ये जो सीटी है ये आर फेस के लिए इस्तेमाल किया गया है, इसीलिए इसका जो एस वन टर्मिनल है यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और आर वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में ये जो हमारा वाई फेस वाली सीटी है इसका जो एस वन टर्मिनल है यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके वाई वाले टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देंगे। अब ये जो हमारा बी फेस का सीटी है इसका जो एस वन टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके बी वाले टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देंगे। अब यहाँ से हमें क्या करना है, आउटपुट पावर सप्लाई लेना है। तो आउटपुट पावर सप्लाई लेने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो ए वन टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके Ammeter का जो पॉजिटिव टर्मिनल है उसके साथ कनेक्शन कर देंगे। अब ये जो हमारा ए टू टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा Selector switch था उसके द्वारा Ammeter का कनेक्शन हो गया। अब यदि आपको यहाँ पे current को मेजर करना है, मान लो कि आपको आर फेस का current मेजर करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा कि ये जो Selector switch है इसको रोटेट करके एल वन पे लाना पड़ेगा। एल वन का मतलब आर फेस होता है, ठीक है। यदि यहाँ पे हम Selector switch का पोजीशन को एल वन पे सेलेक्ट कर देते हैं तो हमारा जो Ammeter है वो आर फेस का current को शो करेगा। अब यदि हम इसको एल टू पे कर देते हैं तो वाई फेस का current शो करेगा और एल थ्री पे करने पे बी फेस का current को शो करेगा, ठीक है। यहाँ पे यदि आप सीटी का उपयोग करके Ammeter का कनेक्शन कर रहे हैं तो आपको कुछ बातें हमेशा याद रखना है। क्या क्या बातें आपको याद रखना है समझ लीजिए। देखिए दोस्तों, ये जो आपका Ammeter है, Ammeter के पीछे में जो दो टर्मिनल है, इनमें जो वायर गई है, ये वाली और ये वाली, इनका जो सीक्वेंस है उसको हमेशा सेम रखना है। यानी कि ए वन से जो वायर जाएगी उसको पॉजिटिव टर्मिनल पे और ए टू से जो वायर जाएगी उसको नेगेटिव टर्मिनल पे कनेक्ट करना है। यदि आप इसको इंटरचेंज कर देते हैं तो आपका जो Ammeter है वो रिवर्स डायरेक्शन में काम करने लगेगा। इसीलिए यहाँ पे आपको हमेशा सीक्वेंस में कनेक्ट करना होता है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों देखिए, ये जो आपका सीटी है ये वाली, ठीक है, इसको कभी आप ओपन कंडीशन में मत रखिएगा। मान लीजिए कि आपका जो सीटी है वो load के साथ कनेक्ट है, यानी कि आपका जो पावर केबल है इस सीटी के अंदर से गया है और जो आपका मोटर है वो रनिंग कंडीशन में है। यदि उस कंडीशन में यदि आप इस Ammeter को ओपन करके अलग कर देते हैं, यानी कि यदि आपका Ammeter है वो खराब हो गया, उसको आप अलग कर दिए किसी कारण से, ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना होता है कि ये जो दोनों वायर है इनको आपस में शॉर्ट करना है, यानी कि एस वन को और एस टू को आपस में जोड़ देना है, ठीक है। कुछ इस प्रकार से हमने यहाँ पे शॉर्ट करके आपको दिखा दिया। यदि आप यहाँ पे इसको शॉर्ट करके नहीं रखते हैं तो आपका जो सीटी है वो ब्लास्ट हो जाएगा। यहाँ पे ब्लास्ट होने का रीजन ये है कि आपका जो सीटी है उसके सेकेंडरी में इतना ज्यादा वोल्टेज प्रोड्यूस होगा कि वो जो सीटी है वो उसको बेयर नहीं कर पाएगा, यानी कि सहन नहीं कर पाएगा, और जो आपका सीटी है वो ब्लास्ट हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए यदि आपका जो Ammeter है उसको कनेक्शन नहीं किया है सीटी के साथ में, तो आपका जो एस वन और एस टू टर्मिनल है, यानी कि ये दोनों टर्मिनल, इनको आपस में शॉर्ट करके रखना ही रखना है, ठीक है दोस्तों। आई होप कि दोस्तों यहाँ पे आप सीख गए होंगे कि आप किस प्रकार से Ammeter का कनेक्शन डायरेक्टली करोगे, सीटी के साथ करोगे और Selector switch का उपयोग करके कनेक्शन करोगे। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।